नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम एक कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन है, बहुत ही अच्छा काम करती है हमारे शरीर में। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कि यह हमारे शरीर में कहाँ-कहाँ असर करती है, किन-किन बीमारियों में इसका यूज़ किया जाता है, किस तरह से आपको इस मेडिसिन का यूज़ करना है, किस पोटेंसी में आपको इस मेडिसिन का यूज़ करना है, 30 पोटेंसी में यूज़ करना है, 200 पोटेंसी में यूज़ करना है, 1 एम पोटेंसी में यूज़ करना है, किस पोटेंसी में यह सबसे अच्छे रिजल्ट्स देती है, क्या इसका एग्रावेशन होता है, क्या एमोलोरेशन होता है। ये यहाँ जो मेडिसिन है कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन है, हमारे पूरे शरीर में असर करती है। यदि मैं इसको डिस्क्राइब करूँ तो कम से कम आधा घंटे लग जाएंगे। तो इस वीडियो में हम की नोट सिम्टम पूरे समझेंगे कि क्या-क्या की नोट सिम्टम पे हमें इस मेडिसिन का यूज़ करना है। तो चलिए दोस्तों, देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले यदि मेरे चैनल पे आप नए हैं, मेरा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर की बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें। दोस्तों, मेरे बहुत सारे ऐसे व्यूअर्स हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया है, बेल आइकन की घंटी को प्रेस नहीं किया है, तो वह बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दें ताकि जैसे ही मैं चैनल पर हेल्थ से रिलेटेड वीडियो अपलोड करूँ तो जानकारी सबसे पहले आपको मिल सके और हेल्थ से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपसे बिल्कुल भी मिस ना हो सके। तो चलिए दोस्तों, बात करेंगे आर्सेनिक एल्बम के बारे में। सबसे पहले हम समझेंगे कॉन्स्टिट्यूशनल पेशेंट्स। कहने का मतलब यह है कि आर्सेनिक का पेशेंट्स देखने में किस तरह से देखने को हमें मिलता है। दोस्तों, आर्सेनिक का जो पेशेंट्स होता है बहुत ही साफ सफाई से रहना पसंद करता है, हर अपनी एक चीज़ का ध्यान रखता है, किसी भी चीज़ को बिल्कुल भी ख़राब नहीं करता। और देखने में किस तरह से दिखेगा, आपने जैसे मेरा वीडियो नक्स भूमिका पे देखा था, नक्स भूमिका का पेशेंट्स और आर्सेनिक का पेशेंट्स देखने में एक ही तरह के होते हैं। साफ सफाई से रहना, प्रेस अपने कपड़ों में होना चाहिए और एक एजुकेटेड पर्सन की तरह वह रहता है, हर काम टाइम टू टाइम करता है। यह की नोट सिम्टम हमें देखने को मिलता है आर्सेनिक एल्बम पे, हर काम टाइम टू टाइम करेगा। यदि उसे 10 बजे यहाँ जाना है तो वह 10 बजे ही जाएगा, उसके 10 बजे से पहले ही पहुँच जाएगा, 10 बजे के बाद नहीं पहुँचेगा। यह की नोट सिम्टम हमें आर्सेनिक एल्बम में देखने को मिलता है। अब बात करेंगे दोस्तों मेंटल सिम्टम की, किस तरह से मेंटल सिम्टम हमें आर्सेनिक एल्बम में देखने को मिलते हैं। आर्सेनिक का जो पेशेंट्स होता है बहुत ही शांत स्वभाव का होता है, गुस्सा बिल्कुल भी नहीं आती उसे, गुस्सा के मामले में बहुत ही शांत होता है, गुस्सा बिल्कुल भी उसे नहीं आती। और जो खाने की चीज़ जो उसे पसंद है, ठंडी चीज़ खाना उसे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, खटाई बहुत ही ज़्यादा उसे पसंद है, नींबू का अचार खाना उसे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। आर्सेनिक एल्बम को बेल मार्क की नोट सिम्टम, खटाई बहुत ही ज़्यादा पसंद है, ठंडी चीज़ से उसे एग्रावेशन हो जाता है, गर्म से उसे रिलीफ महसूस होता है। स्वभाव की यदि बात कर रहे थे हम, बहुत ही शांत स्वभाव का होगा और हर काम अपना टाइम टू टाइम करेगा, गुस्सा बिल्कुल भी नहीं आएगी। आप उसे चार बात कह दें, चार बात वह सुन लेगा, बिल्कुल भी उल्टा के जवाब नहीं देगा। यहाँ माइंड के सिम्टम हमें पेशेंट्स में देखने को मिलते हैं। अब बात करेंगे दोस्तों हेड की कि यहाँ हमारे शरीर में कहाँ कहाँ असर करती है। दोस्तों यह कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन है, हमारे पूरे शरीर में असर करती है। तो हम आपको लक्षण बताते चलते हैं कि कहाँ कहाँ असर करती है, क्या क्या सिम्टम देखने को मिलेंगे, तो आपको मेडिसिन यूज़ करना है। मैं पोटेंसी भी आपको बताते चलूँगा, लास्ट में आपको बताऊंगा कि इस पोटेंसी में यहाँ सबसे अच्छे रिजल्ट देती है, क्या एग्रावेशन, क्या एमुलेशन है और कंपेरिजन क्या होते हैं। दोस्तों हेड में यदि आपको हमेशा दर्द बना रहता है, ठंडे से आपको रिलीफ मिलता है तो उसमें यहाँ बहुत ही अच्छा काम करती है। ठंड से हेडेक में रिलीफ मिलता है, पर ठंड हवा से इसकी तकलीफ बढ़ जाती है। हेड जो है अपने सिर को वह खोल लेगा यदि उसका सिर दर्द कर रहा है, और अपने शरीर को पूरा से कवर कर लेगा। यह वेलमार्क की नोट सिम्टम आप में आर्सेनिक को देख, देखने को मिलते हैं या सिम्टम, बाकी और कोई एनीवे अदर मेडिसिन में हमें यह लक्षण बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलता। यह इसका की नोट सिम्टम है। आप इस बात को हमेशा याद रखें, जब भी उसे सिर दर्द होता है तो अपने सिर को ओपन कर लेता है और अपने पूरे शरीर को कवर कर लेता है। बहुत ही चिली पेशेंट्स होता है आर्सेनिक एल्बम का, बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। इसका जो दर्द होता है रात्रि में सबसे ज़्यादा दर्द होता है, इसका जो एग्रावेशन होता है वह रात में होता है। बेचैनी, घबराहट, रेस्टलेसनेस जैसी महसूस होती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो आर्सेनिक एल्बम बहुत ही अच्छा काम करती है। या हेडेक के सिम्टम में हमें देखने को मिलता है। यदि हेडेक इस प्रकार का हो रहा है तो आर्सेनिक एल्बम 30 पोटेंसी में सुबह दोपहर शाम, सुबह दोपहर शाम कंटिन्यू 15 दिन से 20 दिन तक आप मेडिसिन यूज़ करें, आपके हेडेक की प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद यह असर करती है दोस्तों हमारे रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट सिम्टम पे। दोस्तों यदि आपको सांस लेने की प्रॉब्लम है, घबराहट, बेचैनी, रेस्टलेस जैसी महसूस होती है, यदि रात के जब भी आर्सेनिक की जो भी प्रॉब्लम होती है रात के 11 बजे से लेके रात्रि 1 बजे तक प्रॉब्लम होती है। रात जैसे ही हुई 11 जैसे ही बढ़े बजे रात के और प्रॉब्लम बढ़ना चालू हो गई, यह की नोट सिम्टम आर्सेनिक एल्बम का है। रात के 11 बजे एग्रावेशन इसका होता है मध्य रात्रि में, बहुत ही अच्छा काम करती है। सांस लेने में दिक्कत होती है जब भी आपको या निमोनिया हुआ है या खांसी की आपको प्रॉब्लम हो रही है या दमा की प्रॉब्लम हो रही है, तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। कैसे लक्षण हमें देखने को मिलेंगे? सांस लेने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, खांसी होगी, थोड़ी थोड़ी देर में थोड़ा थोड़ा पानी पियोगे, बहुत ज़्यादा रेस्टलेसनेस, बेचैनी, घबराहट होगी, एक ही जगह आप बैठ नहीं पाओगे, हर जगह आप मूवमेंट करते रहोगे। यह वेलमार्क की नोट सिम्टम हमें आर्सेनिक एल्बम में देखने को मिलता है। इस तरह के लक्षण यदि आपको हो रहे हैं रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट सिम्टम पे, चाहे आपको दमा की प्रॉब्लम हो, चाहे निमोनिया की प्रॉब्लम हो, चाहे कफ कोल्ड एंड फ्लू की प्रॉब्लम हो, तो उसमें आर्सेनिक बहुत ही अच्छा काम करती है। बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। कार्बोवेज जैसे संजीवनी बूटी है, इसी तरह से यह जीवनदायिनी के रूप में यहाँ काम करती है, बहुत ही अच्छा काम करती है। तीन मेडिसिन से इसका कंपैरिजन किया जाता है। पहले नंबर पे आती है एकोनाइट, दूसरे नंबर पे आती है आर्सेनिक एल्बम और तीसरे नंबर पे आती है रेस्टॉक्स। रेस्टॉक्स घबराहट, बेची बेचैनी, रेस्टलेसनेस तीनों में काम करती है। एक्यूट कंडीशन में एकोनाइट काम करती है। एकोनाइट की जो घबराहट होती है वह कम होती है, आर्सेनिक की जो घबराहट होती है वह ज़्यादा होती है और रेस्टॉक्स की घबराहट जो होती है शारीरिक चिंता के कारण होती है, शारीरिक बेचैनी के कारण उसकी घबराहट होती है। मेंटल बेचैनी आर्सेनिक एल्बम में पाई जाती है। एकोनाइट में डर पाया जाता है, डर, यदि डर आपको लग रहा है फिर घबराहट बेचैनी हो रही है तब उसमें एकोनाइट काम करती है। तीन कंपेरिजन है, इस तरह से कंपेरिजन करके आप मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर सकते हो, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे आपको। यदि इस तरह से कंपैरिजन करके आप मेडिसिन का यूज़ करें, आपकी जो दम सांस की प्रॉब्लम है, निमोनिया की प्रॉब्लम है, आपकी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद यह असर करती है हमारे स्किन पे। स्किन पे यदि आपको एक्जिमा हो गया है, यदि आपको फंगल इन्फेक्शन हो गया है तो आर्सेनिक एल्बम उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। जब आर्सेनिक की जो एग्रावेशन होता है, जैसे मैंने आपको रात में बताया, रात में उसका एग्रावेशन हो जाता है, पेशेंट्स का जो स्वभाव होता है बहुत ही शांत होता है, बहुत ज़्यादा एक्जिमा में फंगल इन्फेक्शन में खुजान होती है। पहले फंगल इन्फेक्शन की बात कर लेते हैं। फंगल इन्फेक्शन हुआ है तो बहुत ज़्यादा ईचिंग होगी, बहुत ज़्यादा खुजान होगी। जब गर्म पानी डालोगे उस पर तो उसमें रिलीफ महसूस होगा, तब हमें पेशेंट्स को आर्सेनिक एल्बम देने की ज़रूरत होती है। ठंडा पानी डाले तो और पेशेंट्स की तकलीफ बढ़ जाती है, ठंडी हवा लगी तो पेशेंट्स की तकलीफ बढ़ जाती है, तब हमें पेशेंट्स को आर्सेनिक एल्बम देने की ज़रूरत होती है। आर्सेनिक एल्बम 200 पोटेंसी में सुबह शाम सुबह शाम कंटिन्यू कम से कम 20 दिन तक देना है। फंगल इन्फेक्शन की प्रॉब्लम जो आपकी है वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद आता है दोस्तों एक्जिमा। एक्जिमा में बहुत ही रामबाण की तरह काम करती है, जैसे ग्रेफाइटिस है, पेट्रोलियम है, सल्फर है, सोराइना में, इसी तरह आर्सेनिक एल्बम का यूज़ किया जाता है। आर्सेनिक एल्बम एक्जिमा में थर्टी पोटेंसी में यूज़ करना है। क्या लक्षण देखने को मिलते हैं? पेशेंट्स की एक कंप्लेन होती है कि वह आर्सेनिक एल्बम का जो पेशेंट्स होता है फंग एक्जिमा को इस तरह से खुजाता है, बहुत तेज़ी से उसको खुजान होती है, उसके बाद उसमें जलन महसूस होने लगती है। जब उसे जलन होती है तब वह गुनगुना पानी डालता है, गर्म पानी डालता है तो उसे रिलीफ महसूस होता है। Well mark key note symptom of this arsenic album. मैं यहाँ प्रैक्टिकल बता रहा हूँ आपको, बहुत ही अच्छा काम करती है उसमें। मैंने पेशेंट्स में यूज़ किया था, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। शायद मैंने एक या दो वीडियो में आपको कंपैरिजन भी बताया था आर्सेनिक एल्बम का, और फोटो भी मैंने शेयर किया था आपके साथ। आर्सेनिक एल्बम मैंने पेशेंट्स को दिया था इस की नोट सिम्टम पे, तो बहुत ही अच्छा काम कर थी, करी थी उनने। आर्सेनिक एल्बम में पेशेंट्स आज परमानेंटली क्योर है एक्जिमा से, बहुत ही अच्छा काम करती। इसके बाद यह आप, यह हो गई चर्म रोग की बात। इसके बाद यह असर करती है हमारे स्टमक में। यदि आपको खाना खाने के बाद जलन महसूस होती है, गैस एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है, तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। जब भी आप कुछ चीज़ खाते हैं और आपके पेट में जलन होती है और आप कुछ गुनगुना सा पानी पीते हैं, उसमें आपको रिलीफ महसूस होता है, तो उसमें आर्सेनिक एल्बम बहुत ही अच्छा काम करती है। आर्सेनिक एल्बम का यूज़ थर्टी पोटेंसी में करना है, सुबह दोपहर शाम आपको करना है, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे।
यदि आपको गैस की प्रॉब्लम हमेशा बनी रहती है तो उसमें आर्सेनिक एल्बम बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके बाद आता है डायरिया। यदि डायरिया की आपको प्रॉब्लम होती है, लूज मोशन होते हैं, तो इसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। फूड पॉइजनिंग में यह बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। Well mark key note symptom of this arsenic album. Food poisoning यदि आपको हुई है, डायरिया हो रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा वीकनेस लग रही है, आपको उठ के चलने का मन नहीं कर रहा है, आपकी नब्ज़ धीरे चलने लगी है, स्लो होने लगी है, प्यास बार बार लग रही है, डायरिया की कंडीशन में हो रही है, जैसे रिस्पायरेटरी सिम्टम में हमने आपको दमा बताया था, निमोनिया बताया था, उस तरह के इसमें भी लक्षण होने लगते हैं, बेचैनी सी होने लगती है, दस्त बार बार होने लगते हैं फूड पॉइजनिंग की वजह से, तो उसमें आर्सेनिक एल्बम बहुत ही अच्छा काम करती है। 200 पोटेंसी में आपको यूज़ करना है, आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट्स मिलेंगे। मैं आपको लेने का तरीका वीडियो के लास्ट में और अच्छी तरह से समझाऊंगा। इसके बाद यह असर करती है हमारे मेंटल सिम्टम पे। मैंने आपको और थोड़ा सा बताना भूल गया, माइंड में और क्या हमें लक्षण देखने को मिलते हैं। यदि आपको हमेशा डर बना रहता है, किसी भी चीज़ का आपको डर बना रहता है, तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। जब भी आपको हल्का सा डर लगा, हल्की सी घबराहट हुई, रेस्टलेसनेस जैसी महसूस हुई, मन में कोई भी यदि विचार आया और आपको पानी की प्यास बढ़ गई, बार बार आप पानी पी रहे हैं और आपके सिर से पसीना निकलने लगा, बॉडी में पसीना आने लगा, हल्के से रेस्टलेस जैसे होने लगे, कहीं आप प्रवचन देने गए हैं या का भाषण प्रस्तुत करने गए हैं, तब आपको हल्की सी बेचैनी होने लगी, बार बार आपके प्यास बढ़ गई है, तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है, बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। उस कंडीशन में 200 पोटेंसी में मेडिसिन का यूज़ किया जाता है, 10-10 मिनट में 5 बार। इसके बाद मेडिसिन का रिपीटेशन नहीं किया जाता। एक्यूट कंडीशन में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। यदि केस क्रोनिक हो गया है तो 30 पोटेंसी में यूज़ करना है रेगुलरली, कम से कम 25 दिन तक। आपकी प्रॉब्लम जो है एनजाइटी की है या घबराहट की है, रेस्टलेस की है, वह पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इस तरह से आपको मेडिसिन लेना है। इसके बाद यह असर करती है हमारे पाइल्स में। यदि आपको बवासीर की प्रॉब्लम है, यदि आपको स्टूल पास करने के बाद आपको बर्निंग होती है, आपको जलन होती है, वहाँ पे चुभन होती है, गड़न होती है, और जब भी आप गर्म पानी डालते हैं तो उसमें रिलीफ महसूस होता है, तो उसमें आर्सेनिक एल्बम बहुत ही अच्छा काम करती है, बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। दोस्तों यह जो मेडिसिन है कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन है। यदि मैं इसको और ज़्यादा आपको डिटेल में समझाऊँ तो वीडियो आधे घंटे का हो जाएगा, थर्टी मिनट्स का हो जाएगा। मैं आपको की नोट समझाते चल रहा हूँ जल्दी जल्दी। पाइल्स के केस में आप बहुत ही अच्छा काम करती है, जैसे मैंने आपको बताया बर्निंग होती है, जलन होती है, तो उसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके बाद आता है फिसर। फिसर के केस में बहुत ही इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। फिसर में क्या कंडीशन देखने को मिलती है, एनाल केनाल से हल्का सा डिस्चार्ज होता है। डिस्चार्ज जो होता है वह एक्रीट होता है, जहाँ जहाँ लगता है वहाँ पे जलन होने लगती है। तो जब जैसी जलन होती है, पेशेंट जब भी साफ़ करता है वह गुनगुने पानी से ही साफ़ करता है, ठंडे पानी से उसकी तकलीफ बढ़ जाती है। आर्सेनिक आर्सेनिक एल्बम का जो पेशेंट्स होता है बहुत ही चिल, चिली होता है, उसे ठंड बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती, हमेशा गर्म कमरे में रहना चाहता है।
और ठंडी पानी से उसे एग्रावेशन हो जाता है। जैसे वह ठंडी पानी डालेगा फिसर में तो उसकी प्रॉब्लम बढ़ जाएगी, जैसे गर्म पानी डालेगा तो उसको रिलीफ महसूस होगा, तब हमें आर्सेनिक एल्बम फिसर की कंडीशन में देने की ज़रूरत होती। तो यदि आप थर्टी पोटेंसी में यूज़ कर रहे हैं, सुबह दोपहर से हम कंटिन्यू पंद्रह महीने, पंद्रह दिन से एक महीने तक इस मेडिसिन का फिसर की कंडीशन में यूज़ करना है, बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद यह असर करती है अर्टिकेरिया में। अर्टिकेरिया में क्या लक्षण हमें देखने को मिलते हैं? पेशेंट्स के शरीर में जो है पूरे दाने दाने जैसे आ जाते हैं। पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा सीवियर खुजाना होती है, खुजाने में उनको थोड़ा सा रिलीफ महसूस होता है और वहाँ पे जलन, बर्निंग जैसी होने लगती है और ठंडी हवा में उनका एग्रावेशन होता है, गर्म कमरे में जैसे आते हैं थोड़ा सा रिलीफ महसूस होने लगता है। तो उस कंडीशन में यह बहुत ही अच्छा काम करती है। थर्टी पोटेंसी में यूज़ करना है एक्यूट कंडीशन में सुबह दोपहर शाम कम से कम पंद्रह दिन तक यह प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों अब बात कर लेते हैं की नोट सिम्टम की। कैसे क्या क्या की नोट सिम्टम है, मैं आपको वीडियो के लास्ट में भी बता रहा हूँ क्या क्या की नोट्स आर्सेनिक का जो पेशेंट्स होता है बहुत ही शांत स्वभाव का होता है, उसका जो स्वभाव होता है बहुत ही शांत रहेगा, किसी के ऊपर बिल्कुल भी गुस्सा नहीं करता। खाने की जो डिज़ायर होती है, आइसक्रीम खाना ज़्यादा पसंद करता है, खट्टे पदार्थ, खट्टे फल उसको खाने की बहुत ही ज़्यादा इच्छा होती है। पेशेंट जो होता है बहुत ही चिली होता है, हमेशा अपने शरीर को कवर किए रखता है, ठंड से उसको प्रॉब्लम बढ़ जाती है, जैसे ही गर्म प्लेस में आता है उसकी प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाती है, चाहे कोई भी सिम्टम हो। गर्म में उसको रिलीफ महसूस होता है, ठंडे प्लेस में उसकी प्रॉब्लम बढ़ जाती है। रात के 11 बजे से लेके 1 बजे तक उसकी प्रॉब्लम बढ़ जाती है। जो भी एग्रावेशन होता है आर्सेनिक का, रात के 11 बजे से लेके 1 बजे के बीच में उसकी प्रॉब्लम बढ़ जाती है। सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होने लगती है, पल्स रेट गिरने लगती है और बहुत ज़्यादा बेचैनी, रेस्टलेस जैसी लगती है, तब आपको आर्सेनिक तो आपको यूज़ करना है। इसके बाद वेलमार्क की नोट सिम्टम मैंने आपको बता दिया। अब बात करेंगे दोस्तों डोज की, किस डोज में यह अच्छा काम करती है। थर्टी पोटेंसी में इसका सबसे ज़्यादा अच्छा काम है। थर्टी पोटेंसी में चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में लेना है, सुबह दोपहर शाम यूज़ करना है। कम से कम आपको पंद्रह दिन से एक महीने तक इस मेडिसिन का यूज़ करना करना है। यदि एक बार आपने मेडिसिन स्टार्ट कर दी तो बीच में आपको गैप बिल्कुल भी नहीं करना। जैसे आपने मेडिसिन स्टार्ट करी, चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में रेगुलरली पंद्रह दिन तक यूज़ करेंगे, या आपको यूज़ करना है पच्चीस दिन एक महीने तक, तो रेगुलरली यूज़ करना है, बीच में गैप नहीं करना। इसके बाद जो बंद करें तो मेडिसिन आपको रिपीटेशन नहीं करनी है। इसके बाद आता है 200 पोटेंसी। 200 पोटेंसी का आपको दिन में एक बार यूज़ करना है। इस मेडिसिन का यूज़ आप शाम के समय करें तो रिजल्ट आपको बहुत ही अच्छे मिलेंगे। जो भी इसका एग्रावेशन होता है, जो भी कंप्लेंस होती है, रात के समय सबसे ज़्यादा हमें पेशेंट्स में देखने को मिलती है। चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में यूज़ करना है। यदि रात में आपकी प्रॉब्लम बढ़ जाती है तो 200 पोटेंसी का एक बार रिपीटेशन भी आप कर सकते हैं। दिन में एक बार यूज़ करना है शाम के समय, कंटिन्यू पंद्रह दिन से एक महीने तक इस मेडिसिन का यूज़ करना है। इसके बाद इस मेडिसिन का आपको यूज़ नहीं करना है। इसके बाद आता है दोस्तों one M potency. One M potency में इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स है। यदि आपके पूरे मेंटल सिम्टम, फिजिकल सिम्टम और जो भी मैंने आपको कीनोट सिम्टम बताए, पूरे मैच कर रहे हैं तो वन एम पोटेंसी का यूज़ करें। दिन में सुबह दोपहर शाम एक ही दिन यूज़ करनी है या वीकली आपको इस मेडिसिन का यूज़ करना है। वीकली चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में दिन में एक बार कंटिन्यू वन मंथ तक, और इसके बाद मेडिसिन का रिपीटेशन यदि आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम बढ़ती है तो मेडिसिन का रिपीटेशन आप कर सकते हैं। इसके बाद आपको मेडिसिन का रिपीटेशन नहीं करना है। इस तरह से आप मेडिसिन यूज़ करें, थर्टी पोटेंसी, टू हंड्रेड पोटेंसी और वन एम पोटेंसी, आपको बहुत ही अच्छे और बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अब बात करेंगे दोस्तों एग्रावेशन विद एमोलोरेशन की, किस तरह से आर्सेनिक का पेशेंट्स को एग्रावेशन होता है। मैंने जैसे ही आपको बताया, इसका एग्रावेशन जो होता है रात के ग्यारह बजे होता है। इसकी जो भी प्रॉब्लम्स होती है ठंड से उसकी बढ़ जाती है। जब भी वह ठंडे प्लेस में जाता है तो उसको एग्रावेशन हो जाता है। ठंडी चीज़ें खाता है तो उसका एग्रावेशन हो जाता है, पर खटाई खट्टे फल उसको खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और ठंड से ही उसको एग्रावेशन हो जाता है। यह लक्षण हमें इसमें देखने को मिलता है। इसके बाद करेंगे दोस्तों एमोलोरेशन की। उसका एमोलोरेशन जो भी जब भी उसको कोई प्रॉब्लम होती है गर्म प्लेस में जैसे ही आता है वहाँ तो उसकी प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। जब भी गर्म कमरे में आता है, जब भी वह उसको ठंड लग रही है, वह हॉट होता है, आगे से अपने शरीर को सेकता है, कब अपने शरीर को कवर करके रख लेता है तो उसकी प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। यह हमें एमोलोरेशन पेशेंट्स में देखने को मिलते हैं। अब बात करेंगे दोस्तों कॉम्प्लीमेंट्री की। आर्सेनिक की बहुत सारी कॉम्प्लीमेंट्री है। सल्फर इसकी कॉम्प्लीमेंट्री है, बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके बाद सल्फर का यूज़ आप कर सकते हैं यदि आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो हो गई है। सल्फर चार बूंद सीधे डायरेक्ट जीभ में एक डोज लेना है, इसके बाद आपको रिपीट नहीं करना है, आपकी प्रॉब्लम पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। करता हूं दोस्तों मेरे यहाँ वीडियो आपको अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दें, इस वीडियो को अपने परिवार में, फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वह यह वीडियो देख के अपनी प्रॉब्लम को अस्थमा, दमा, pneumonia, cough, cold and flu, घबराहट, एंजाइटी डिसऑर्डर की जो प्रॉब्लम है उनको वह पूरी तरह से ठीक हो जा हो सके। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपको कोई मेडिसिन समझना है, यदि आप कोई मेडिसिन की जानकारी चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में भी लिख के आप में से पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।